बहुत आसान होता है ये कह देना कि मेरे पास वक्त नहीं है, मुझे ये नहीं आता है, मैं कहीं और बिजी थी इसलिए ये नहीं कर पाई। कभी भी अपने आप को एक्सक्यूज़ देने का मौका मत दीजिए। हम दूसरे को एक्सक्यूज़ दे सकते हैं, लेकिन खुद को एक्सक्यूज़ देते समय हम अच्छे से जानते हैं कि अगर हम वक्त का सही इस्तेमाल करते तो हर काम को प्रॉपर अकोमोडेट कर सकते थे, एटलीस्ट प्रायोरिटी तो डिसाइड कर ही सकते थे। एक चीज़ मैंने अच्छे से डिसाइड कर ली थी जब मैंने कॉर्पोरेट ज्वाइन किया था, जब मैं वहाँ काम करती थी तब भी, और जब मैंने एक बड़ा डिसीज़न लिया जॉब छोड़ के घर को संभालने का, दोनों ही केस में ये था कि मैं अपने आप को कभी एक्सक्यूज़ नहीं दूंगी और यही कारण है कि मैं हर काम को अकोमोडेट कर लेती हूँ। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि आप इतना सारा काम कर कैसे लेते हो। मैं एक टीचर हूँ तो मेरा टीचिंग आवर्स भी होता है, यूट्यूबर हूँ, दो-दो चैनल मैनेज करती हूँ, उसके बाद घर का पूरा काम भी करती हूँ बिना किसी हाउस हेल्प के। ऐसा भी नहीं है कि मेरे घर के कोई और मेंबर मुझे हेल्प करते हैं, हस्बैंड अपने ऑफिस में बिजी होते हैं और बेटा अपने स्टडी और स्कूल में। किस तरह मैं मैनेज करती हूँ, कुछ टिप्स आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। सबसे पहली टिप यही है कि अगर किसी काम में मेरा टेन सेकेंड्स भी बच रहा है तो मैं उस पर ज़रूर ध्यान देती हूँ, क्योंकि ये टेन टेन सेकेंड्स करके मेरे आगे कितना समय बचाएगा हम कैलकुलेट भी नहीं कर सकते। जैसे जब मैं पढ़ाई करती हूँ तो सामने वाली बुक से क्वेश्चन करके पीछे आंसर में पेज पलटना पड़ता है। अगर हम वहाँ कुछ पेंसिल रख देते हैं तो बुक का शेप ख़राब होता है या पेंसिल बार-बार निकल जाती है। तो एक बार आंसर ढूंढने में कितना टाइम लगता है, कम से कम पाँच सेकंड तो लगेगा ही। तो वो पाँच सेकंड बचाने के लिए हम बुक मार्क रख सकते हैं। अब बुक मार्क रखते हैं, अगर हमने निकाल दिया और गलती से पेज टर्न हो गया तो अगेन वही प्रॉब्लम कि कहाँ है वो पेज। इसको बचाने के लिए एक छोटा सा मैंने DIY book mark बनाया है। ये जो प्राइस टैग होते हैं इनको मैंने धागे से जोड़ दिया है और दोनों एंड पे नॉट लगा दी है। अब ये दो प्राइस टैग एक साथ मैंने इसलिए रखे हैं ताकि जो हिस्सा आप रीड कर रहे हो बुक का, जिस पेज पे आप हो वहाँ पे एक रख सको और दूसरा पेज बुक के आंसर शीट के पास, दोनों एक साथ अटैच हैं तो गुमेंगे भी नहीं। और ऐसा होता है ना कि हम पढ़ रहे हैं जिस पेज को, तो हमने ये, अ, बुक मार्क हटाया तो उसके बाद वापस रखना भी आसान हो जाता है। इस तरह से टेन टेन सेकेंड्स करके मेरे बचते हैं। हम होम मेकर्स की एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है क्लीनिंग की। घर कितना भी क्लीन कर लो, कितना भी डीप क्लीन कर लो, अगली बार वो गंदा ज़रूर मिलता है।
इन सबसे बचने के लिए ना छोटे छोटे मैं आइडियाज़ लगाती हूँ। जैसे सर्दियों में ये हरा भरा चना किसके घर में नहीं आता होगा, लेकिन इसको अगर इस तरह से झाड़ के साथ रखेंगे तो हर जगह पत्तियाँ गिरती हैं और क्लीनिंग का टाइम बढ़ता जाता है। साथ ही कई बार हम यूज़ नहीं कर पाए तो ये ड्राई भी हो जाता है। फिर धर्म संकट ये होता है कि इसको फेंकें या यूज़ करें या कोई खाएगा। तो मैं क्या करती हूँ कि अगर पहले दिन किसी ने खाया तो ठीक, नहीं तो उसकी बात ये जो इसकी फलियाँ हैं ये तोड़ तोड़ के बॉक्स में रख देती हूँ। इससे दो फ़ायदे होते हैं, एक तो ये फलियाँ सूखती भी नहीं हैं और दूसरा ये जो कचरा बार बार झड़ता है ना, ये भी बच जाता है और स्पेस भी कम लगता है, फ्रिज में स्टोर कर सकती हूँ। तो एक बार ही ये सब कुछ हो जाता है, बार बार क्लीनिंग मुझे नहीं करनी पड़ती। ऐसे ही और बहुत सारे एरियाज़ हैं जहाँ पे आप क्लीनिंग का समय बचा सकते हो। कुछ चीज़ों की क्वांटिटी या पैसे बचाने में हम बहुत सारा टाइम वेस्ट कर लेते हैं। यहाँ पे आप घी का एग्जाम्पल लीजिए। जब हम घी पकाते हैं तो उसको इस तरह से छानते हैं और जितनी देर आप करेंगे ना उतनी देर तक एक एक बूंद ये गिरता रहता है। तो ऐसा कब तक आप पकड़े रहेंगे? तो मैं क्या करती हूँ कि जितना घी निकला उतना निकला, घी भी ऐसा नहीं कि मैं वेस्ट कर देती हूँ। उसके बाद ये कढ़ाई छन्नी के साथ वैसी रख देती हूँ। नेक्स्ट डे जब मैं राइस या दाल बनाती हूँ तो डेफिनेटली उसका पानी गर्म होता है, वो पानी इसमें डाल के इसको अच्छे से धो के वापस उसी दाल या चावल में डाल देती हूँ। घी भी अच्छे से यूज़ हो जाता है और आपको बहुत टाइम भी वेस्ट नहीं करना पड़ता। इसी तरह जब आप बॉटल में ऑयल वगैरह भरते हैं तो ये जो इसका पाउच रह जाता है, इसको आप जितनी बार टिल्ट करेंगे ना उतनी बार एक दो बूंद वो निकलेगा ही। अब क्या करें, फिर से धर्म संकट, टाइम वेस्ट करें कि तेल बचाएं। तो यहाँ पे भी आप क्या कर सकते हो कि ये पाउच को किसी एक डब्बे में उल्टा करके रख सकते हैं। अब उल्टा करके रखेंगे तो डेफिनेटली ये लुढ़केगा, यहाँ वहाँ गिरेगा। तो आप पीछे से किसी भी चीज़ का एक सपोर्ट दे दीजिए। यहाँ पे आपके रिसोर्सेज भी वेस्ट नहीं होंगे और जो हम उसको कैच करके पकड़े हैं ना, टाइम वेस्ट भी नहीं होगा। जनरली ऐसा होता है कि समय और पैसा दोनों के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। अगर आप पैसा बचाएंगे तो समय खर्च होगा, लेकिन ऐसा हर बार ज़रूरी नहीं है। जैसे कि ये मसालेदानी, आप चाहें तो मसालेदानी घर पे भी बना सकते हैं। अब इससे समय कैसे बचता है, हम मसाले सारे साथ में इसीलिए रखते हैं ताकि जब हम कुकिंग करें तो हमें सारे मसाले एक साथ मिल जाए, अलग-अलग डब्बा हमें खोलना ना पड़े। अब देखिए यहाँ पे मैंने किया क्या है, जो छोटे-छोटे ग्लासेस होते हैं ना उनको यूज़ किया है, बीच में एक ग्लास उल्टा रख दिया है ताकि ये जो हिल डुल रहे थे ना वो ना हो और फिक्स हो जाए। इसका मेरे पास कैप भी है तो ये एयर टाइट भी हो जाएगा। अब ये एक मसालेदानी बन गई तो पैसे बच गए। नाउ इसका मैं यूज़ क्या करती हूँ, जो हमारे घर में खड़े मसाले होते हैं, जब भी हम बिरयानी या कोई शाही पनीर वगैरह बनाते हैं, स्पाइसी सब्ज़ी, तो ये सारे खड़े मसाले चाहिए होते हैं। अब इनका एक एक बॉक्स खोलूं और फिर उसके बाद यूज़ करूं तो टाइम तो वेस्ट होगा ही ना। और मैं ऐसा भी नहीं कर सकती सारे मसाले ओपन रख दूं क्योंकि उसकी अरोमा निकल जाएगी।
तो जितनी ज़रूरत है थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में मैं इन ग्लासेस में रख देती हूँ और कुकिंग के समय बस मुझे एक बॉक्स खोलना होता है। इस तरह से ना बहुत सारा टाइम बचता है। हम इन चीज़ों को नोटिस नहीं करते, बट कोई बहुत सारा काम कर लेता है और कोई पूरे दिन स्ट्रगल करता है, उसमें सिर्फ इतना ही डिफरेंस होता है कि उसका काम करने का तरीका क्या है। तो हमेशा रीथिंक कीजिए कि क्या मैं इस काम में अपने अगले दस सेकेंड बचा सकती हूँ। नेक्स्ट टिप, जहाँ पे हम बहुत सारा समय बचा सकते हैं। इस तरह के पैकेट से अगर आप सामान निकालेंगे तो कभी ज़्यादा निकल जाता है, फिर उनको वापस डालो, क्लिप लगाओ, बहुत ही दिक्कत होती है। तो आप इनको कोशिश कीजिए कि हमेशा ना डब्बों में रखिए। अगर डब्बे नहीं हैं तो कुछ चौड़े जो पॉलीथीन होते हैं उसमें रखिए, मतलब कुछ ऐसा जिसमें निकालने का टाइम कम लगे। अब जैसे यहाँ पे मैं चाय पत्ती भर रही हूँ, ये डब्बा खाली हो गया है, तो अगली बार इसको भरने के लिए मुझे वॉश करना ही है, तो मैं इसको इसकी जगह पे न रखे, खाली डब्बे को सीधे बेसिन के पास डाल दूंगी ताकि मुझे याद कर करके ना धोना पड़े कि कौन सा डब्बा धोना है। यहाँ पे एक और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो ख़त्म हो गया है, ऑब्वियसली डब्बा आप खाली कर चुके हो तो ख़त्म हो गया है, तो यहाँ पे मैं उनको लिस्ट में इमीडिएट नोट डाउन कर लेती हूँ कि ये चीज़ें मुझे अगली बार शॉपिंग के लिए लेके जाना है। डायरी में लिख लिया तो अगली बार जब गए तो सिर्फ इसको क्लिक करके लेके चले गए। तो आपको लिस्ट बनाने का और सोचने का टाइम भी बहुत बच गया। और जब भी मैं काम करती हूँ तो उसको इमीडिएट ख़त्म करती हूँ। यहाँ वीडियो बनाया, थोड़ा गंदा हो गया था तो तुरंत साफ कर दिया। नेक्स्ट, हम सभी के घर में जब हम आटा निकालते हैं, कितना भी आप बचा के निकालो, थोड़ा बहुत यहाँ गिर ही जाता है। डब्बे भी गंदे होते हैं, तो पूरे दिन तो नहीं, लेकिन रात को सोने से पहले जो इस तरह के डब्बे हैं तेल के, आटे के, जो गंदे होते हैं, उसको एक बार वाइप ज़रूर कीजिए। अब इसमें कैसे टाइम बच रहा है, वो होगा ये कि अगर डब्बे गंदे हैं, ज़्यादा गंदे हो गए तो आपको रगड़ के मांजना पड़ेगा पहला। दूसरा कि जो इंसेक्ट वगैरह होते हैं, इनको फूड पार्टिकल मिलेंगे तो वो भी ग्रो होंगे, तो आपको अलग से क्लीनिंग करनी पड़ेगी। तो इन सबसे बचने के लिए ना मैं ये सारी चीज़ें ज़रूर फॉलो करती हूँ, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली मेरा समय बचता है। एक सबसे बड़ा Timesavingtips यहाँ देखते हैं। मान लीजिए कि ये बर्तन मुझे ड्रॉर में डालने हैं और इनको वाइप भी करना है, जिसमें मुझे आठ से दस मिनट लगेगा। ठीक है, मेरे पास दस मिनट नहीं है, चाय बन रही है, चाय उबल रही है, तो सिर्फ दो मिनट हैं। तो मैं वो दो मिनट चाय के सामने खड़े करके अपना वेस्ट क्यों करूं? तो मैं यहाँ पे जितने बर्तन होंगे, सपोज चार कटोरियाँ, एक गिलास या एक डब्बा ही क्लीन हो जाता है, मैं उतने ही क्लीन कर लूँगी। दो मिनट का टाइम मैंने यहाँ बचा लिया, क्योंकि जब मैं अगली बार आऊँगी तो मुझे यहाँ पे सिर्फ अगले सिक्स या एट मिनट ही देने पड़ेंगे। तो ये दो दो मिनट करके ना पूरे दिन में मेरा दो से तीन घंटे आराम से बच जाता है और वही टू टू थ्री आवर्स मैं अपने यूट्यूब फैमिली को देती हूँ। सामान भी अगर आप इकट्ठा कर लेंगे, कम दिखेगा तो ऐसा लगेगा काम भी कम है, मोटिवेशन भी आपको ज़रूर मिलेगा।
नेक्स्ट एरिया, ये आप पिलो देख रहे हैं, इनका शेप बहुत ख़राब हो गया है। यहाँ पे पैसे सेविंग तो है ही, बट टाइम सेविंग भी है। तो जब भी मैं पिलो कवर चढ़ाती हूँ, क्योंकि तकिए का शेप ख़राब है तो कवर चढ़ाते समय भी मुझे टाइम एक्स्ट्रा देना पड़ता है उसको प्रॉपर अलाइन करने में। तो इस बार ना मैंने दो तरीके सोचे। पहली बात तो ये कि मुझे पिलो मैं रात में लेके सोती नहीं हूँ, लेकिन मैं रखती इसलिए हूँ ताकि जब मैं रात में मॉस्किटो नेट लगाऊँ तो उसी से मैं इनको, मतलब पिलो से ही मॉस्किटो नेट पीछे की तरफ दबा लूँ, क्योंकि बेड के कॉर्नर में ना हाथ डाल के मॉस्किटो नेट दबाते नहीं बनता। अब क्योंकि पिलो की ज़रूरत नहीं है तो इनको मैं थ्रो कर दूँगी। अब दबाने के लिए क्या करूं, तो मेरे पास इस तरह के सिंगल ब्लैंकेट थे पतले वाले, जो मोस्टली ट्रैवल के समय यूज़ होते हैं, तो उन्हीं को फोल्ड करके इन कवर में मैं डाल दूंगी। अब ऐसे रफली मैं फोल्ड करके नहीं डालने वाली हूँ। जो एक और अच्छा वाला पिलो है प्रॉपर शेप में, उसी साइज़ में मैं फोल्ड करूँगी। दो कंबल एक साथ रखूँगी, एक ब्लैंकेट को दूसरे के ऊपर डाल के और उसको प्रॉपर अलाइन करूँगी ताकि पिलो के अंदर डालने के बाद उसका शेप ख़राब ना हो। इस तरह से स्पेस भी बच जाएगा और जो मुझे हर बार ब्लैंकेट को रखने के लिए अलग से मेहनत करनी पड़ती थी वो भी नहीं होगा। जब यूज़ हुआ तो मैं यहीं से निकाल लूँगी। इसमें मैं दो कवर चढ़ाऊंगी एक साथ ताकि अंदर के ब्लैंकेट गंदे ना हो जाए कि मुझे धोने का एक्स्ट्रा एफर्ट डालना पड़े। इसी तरह बा, बाकी के ब्लैंकेट को भी मैंने दूसरी पिलो कवर में डाल दिया है। अगर ब्लैंकेट नहीं है तो मैं बेडशीट भी ऐसा ही कर लेती हूँ। और ये दो दो मिनट जो है ना सजाने संवारने का बचाते बचाते मतलब बहुत सारा मुझे ना रिलैक्स दे देते हैं। दूसरे पिलो कवर को भी सेम साइज़ में मैंने ऐसे ही फोल्ड किया है और पहली बार काम करने में टाइम लगता है, लेकिन अगली बार वही टाइम कम हो जाता है। जैसा मैंने स्टार्ट ऑफ द वीडियो में बताया कि जो प्राइस टैग है उससे आप अच्छा सा बुक मार्क बना देते हैं, लेकिन प्राइस टैग ऑब्वियसली देखने में समझ में ही आ जाएगा प्राइस टैग है। तो घर में जो भी आपके पास प्राइस टैग आते हैं आप चाहें तो उनको रख लें। जब आपको फ्री टाइम मिले तो घर में जो डीआईवाई के सामान से बचा हुआ पेपर या फिर इवन बच्चों के क्राफ्ट से बचा हुआ पेपर होता है, आप उसको यूज़ करके इनको अच्छा सा लुक दे सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि मुझे ना मैचिंग के बुक मार्क बहुत पसंद हैं, तो ये मेरे पास पेपर था, वो मेरी फिज़िक्स की बुक का मैचिंग का था, तो मैंने उसको स्टिक कर दिया है। और फिर बस इस तरह से दोनों पार्ट को जब आप फिनिशिंग से चिपका देंगे तो उनका कलर भी अच्छा दिखेगा। अब ये ब्लैंक दिख रहे थे तो मैंने एक में स्टार्ट लिखा और मुझे एंड लिखना अच्छा नहीं लगता तो इसलिए मैंने डेस्टिनेशन लिख दिया। मतलब कुछ भी आप क्रिएटिव कीजिए ऐसा जो आपको ना सेटिस्फैक्शन दे, और ये सेटिस्फैक्शन ना एक्चुअली इनडायरेक्टली मोटिवेशन का काम करता है। तो बस इस तरह से थोड़ा-थोड़ा खुद को मोटिवेट करके, थोड़ा-थोड़ा समय खुद के लिए निकाल के जब मैं अपने आप को देखती हूँ आईने में तो लगता है कि यस, कुछ तो आज मैंने अच्छा किया है। अगर आपको मेरे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में एक और अच्छे से इंटरेस्टिंग से टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखें। Bye bye.